अलो फ्रेंड्स मैं हूँ डॉक्टर नभी नगरवाल मैं एक इंटरवेंशल कार्डियोलोजिस्ट हूँ जो गुजरात के वल्चाट और वापी जिले में प्राक्टिस करता हूँ आज मैं बात करूँगा बहुत इंपोर्टन और क्लिनिकली यूस्फुल टॉपिक के बारे में आज मैं बात करूँगा बाइपास सर्जरी के रिलेटेड इशूस के बारे में हमने bypass surgery के लिए already एक separate video किया जो कि आपने चैनल पर देख सकते हैं आज specifically हम बात करेंगे bypass surgery के बात तुरंत याने in hospital किस तरह की problems या किस तरह की issues create हो सकते हैं क्या का चीजों का ध्यान रखने की ज़रूरत है क्या क्या चीजे expect करके चलना चाहिए patient को कि इस तरह की problems या इस तरह की issues आ सकते हैं जो common सवाल लोगों के दिमाग में आते हैं उस बारे में बात करेंगे bypass surgery के बात के issues को हमने basically 3-4 segments में divide किया है in hospital issues, short term issues long term issues इस तरह से divide किया है तो आज specific के लिए हम बात करेंगे in hospital याने discharge से पहले तक होने वाले issues के बारे में basically bypass surgery open art surgery जिसमें heart की छाती को खोल कर heart की नलियों को एक तरह से repair किया जाता है यह basically इस तरह से आप समझ सकते हैं कि कोई नली में अगर एक जगा पर ब्लॉकेज है तो उसके across दोनों तरफ एक bypass का graft create कर देते हैं एक artificial channel surgeon create कर देता है ताकि blood को उस bypass उस जो blockage है उसके through ना जाना पड़े bypass करके blood उसके distal तरफ याने उसके दूसरे सरी पर directly पहुँच पाए blood को उसके through ना जाना पड़े तो bypass surgery basically वैसे ही है जिसे road पे bypass होता है कि अगर कोई जगा पर blockage create हो गया हो unrestricted pass कर सके bypass का basically purpose यही है कि एक channel create हो जाता है जिसके through blood को जिसके current blood को blockage के through नहीं जाना पड़ता है वो एक side by channel से चला जाता है लेकिन यह समझना ज़रूरी है कि surgery के दवान surgeon bypass करने के दौरान जो खुद की नलिया है उनको replace नहीं कर सकता वो खुद की नलिया वैसी की वैसी रहती है ऐसा इसलिए क्योंकि जो खुद की नलिया है उसमें करणों छोटी-छोटी branches होती है और यह branches जो है surgeon कोई भी surgical technique के दौरा create नहीं कर सकता इसलिए जब भी surgeon कोई surgery करता है तो उसको खुद की नलियों के across मैने मेन नली से खुद की नलियों के distal end तक एक channel create करना पड़ता है यह artificially अगाई हुई नली चाहे वो body के अंदर से ही ली जाए तो भी उसमें multiple collaterals develop करने के लिए छोटी-छोटी branches नहीं होती है जिसकी वज़े से यह branches surgeon surgical में create भी नहीं कर सकता जिसकी वज़े से जो खुद की नलिया है उस पर ही dependent circulation रहता है हाँ वो blockage चुहे उसके through blood ना जाए इसके लिए bypass create कर दिया जाता है पर कही लोग का यह concept होता है कि bypass के दौरान surgeon को एक नहीं नली create कर देता है यह नया tract create कर देता है यह नली को ही replace कर देता है वैसा possible नहीं है त्योंकि main नली को आप replace कर भी सकते है पर उसकी branches आप create नहीं कर सकते surgically सबसे पहले bypass को 1967 में Fabuloro नामक surgeon ने सबसे पहले किया था लगबग 60-70 साल से यह technology है पर पिछले 20-25 सालों में क्योंकि angioplasty की technology बहुत ज़्यादा common होगे बहुत ज़्यादा easily accessible होगे बहुत centers पर available है और surgery के comparison में कम complicated है इसलिए ज़्यादा तर आज कर लोग angioplasty को prefer करने लगे है angioplasty और bypass में क्या difference है इसके लिए separate अपने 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 वीडियो की है इसके लिए वो दो तरह के graph को use करता है या तो वो पाओ की नलियों से graph लेता है जिसमें पाओ की superficial femoral vein को cut करके वहां से टुकडा निकाल करके नलियों में anastomose या चिपका देता है वहां लगा देता है और उनके through blood जाना चालू हो जाता है या तो फिर वो ये करता है कि left hand की radial artery को cut करके उसको वहां पे लगा देता है तीसरा एक तरीका जो कि सबसे commonly used होता है वो है कि हाट चाती के अंदर एक internal memory artery होती है जो कि कंदे से lungs को supply करती है या नीचे की area में muscles को supply करती है उसको वहां से detach करके heart की नलियों में लगा दिया जाता है ताकि कंदे की नलियों से directly वहां blood आने लगे ये जो internal memory artery है जिसके बारे में लास्ट में बात की ये सबसे अच्छा graft होता है क्योंकि ये खाली एक सीरह को ही नीचे लगाया जाता है आट्री वाला जो graft है वह 10 साल में लगबग 85% केस में चालू रहता है और पाउं की नलियों से लियावा graft 10 साल में खाली 50% केस में ही चालू रहता है बेसिकली bypass surgery के दौरान अगर बड़ी surgery है complicated surgery है तो उस दौरान surgeon को graft करने के लिए heart को बंद करना पड़ता है और अगर यह heart को बंद करना पड़ता है तो उसमें cardio pulmonary bypass machine आती है जिस पर blood circulation को transfer कर दिया जाता है यह basically heart का function को एक तरह से करती है क्योंकि इसमें main नलियों से cannula के थूँ machine के थूँ connect कर दिया जाता है यह machine ही heart के बदले blood को pump करती है continuous blood का circulation maintain रहता है एक cannula main नली में से निकालके पेट की नलियों में उसको दूसरी cannula को fit कर दिया जाता है ताकि वहाँ से directly बिना heart के ही circulation maintain रहे और surgeon heart को बंद करके operation कर पाए ज्यादातर surgeons यह on pump बाइपर surgery को ही prefer करते है पर यह on pump बाइपर surgery को करने में कभी कबार surgery के दौराण infection होने का chance inflammation होने का chance reactions बगर होने का chance थोड़ा ज्यादा रहता है kidney बगर के damage होने का chance ज्यादा रहता है इसलिए newer technology में ज्यादा तोर surgeons आजकल off pump bypass surgery prefer करने लगे हैं जिसमें heart बंद नहीं करते हैं beating heart में surgery को कर सकते हैं पर इसमें थोड़ा technical skill ज्यादा लगता है और इसमें ज्यादा complex surgeries को आप नहीं कर सकते हैं comparative थोड़ी simple surgeries को आप इसमें कर सकते हैं ज्यादा तर bypass surgery के दौराण admission का जो duration है वो लगबग 5-7 दिन तक रहता है जिसमें पहले एक दिन patient ventilator पे रहता है usually अगर सब कुछ stable रहता है तो patient को एक दिन के बाद anesthesia से वीन आफ करके ventilator पर से निकाल दिया जाता है अगर सब कुछ stable रहता है तो 2-3 दिन के बाद patient को ICU में से shift कर दिया जाता है उसके बाद 3-4 दिन तक patient hospital में रहता है जिस दोरान उसके घाउं की dressing करना, antibiotics वगर देना उसको चलाना फिराना और उसको बाकी सब drains और tubes जो लगी रहते हैं उनको निकालने का प्रयास किया जाता है सब चीज अगर stable रहता है तो 7-8 दिन तक patient को hospital रखे फिर उसको discharge कर दिया जाता है कभी का बार ऐसा भी होता है कि patient operation के बाद या ventilator वगर पे लेने के बाद लंग्स वगर बराबर काम नहीं कर रहता है लंग्स सिकूर जाता है या इतरह से बंद हो जाता है काम इसको बोलते हैं या लंग्स पिचक जाता है तो उसको फुलाने वगर के लिए थोड़ी मशक्कत करने पड़ती है तो यह प्रोसेस लगबग 5-6 दिन तक चलता है जूजरी 7-8 दिन के बाद patient को discharge कर सकते है surgery का duration लगबग अलग केस में कितना complex surgery है उसके साब से 5-8 गंटे तक जाधा तर surgery चलती है इसमें जाधा तर patient को general anesthesia दें के surgery को करना पड़ता है patient को बेहोश करके surgery को करना पड़ता है क्योंकि यह surgery बड़ी surgery दोरान patient का movement या उसको pain होना बिल्कुल tolerate नहीं किया जा सकता है इसलिए patient को पूरी तरह से anesthetize करके बेहोश करके surgery को किया जाता है कुछ simple surgeries जहाँ पे एक आधी graph करना हो और case बहुत simple हो young patient हो वहाँ पे epidural anesthesia में बिना बेहोश किये भी surgeon surgery को कर सकते है हाला कि इसमें थोड़ा risk जादा रहता है results उतने अच्छे नहीं आते है इसलिए जादा तर surgeons बेहोश करके ventilator पर लेग यह surgery को करना prefer करते है कुछ-कुछ case में epidural anesthesia में भी surgery को किया जाता है पर यह सिंपल surgeries में ही possible हो पाता है जादा तर patient को अगर सबचीद stable रहता है तो patient को ventilator पे surgery के बाद लग बारा से चौबीस गंटे तक ventilator पे रहना पड़ता है अगर सब कुछ अच्छा रहता है और patient को कोई problem नहीं हो दी तो कुछ surgeons 5-7 घंटे में भी patient को extubate करवा देता है पर जादा तर surgeons prefer करते हैं कि surgery होने के next day तक patient ventilator पे रहता है उसके बाद patient को धीरे-दीरे ventilator support से withdraw किया करना चालू करते है supports धीरे-दीरे करके वीनाफ करना चालू करते हैं अब basically suddenly ventilator को धीरे-दीरे 90, 80, 70, 60 धीरे-दीरे करके support को withdraw करना पड़ता है फिर extra जाता है कि patient को सिर्फ tube लगा के सिर्फ oxygen supply पर ही रख देते हैं और ये भी अगर patient tolerate कर रहे था है इसको trial of extubation बोलते हैं ये trial of extubation अगर patient अच्छे से tolerate कर लेता है सांस्वास अगर अच्छे से ले पाता है saturation बराबर maintain करता है हिदे गती पर या heart पर कोई दुष्प्रभाब नहीं देखा जाता है तो फिर ventilator को निकाला जा सकता है usually 24 गंटे से 40 गंटे तक अभी-कभी इसे रखना पड़ता है case अगर खराब हो और patient की हाला ठीक ना हो heart pumping box जादा खराब है या patient को lungs में पानी भर गया है कोई और damage हो है तो कभी-कभी ventilator का state रखना जादा भी देर के लिए भी रखना पड़ता है पर obviously जितना जादा देर तक आप ventilator को रखते है उतना complications होने का chance भी बढ़ जाता है उतना ventilator से related infections होने का chance आज भी बढ़ जाता है तो ideally surgeons यही कोशिश करते हैं कि ventilator को कम से कम duration तक ही रखा जाए जितना जल्दी patient हो सके ventilator पैसे बाहर लिया जाए तो उतना जादा अच्छा है bypass surgery के दौरान patient की 1-2% patient की जान जाने का विरिस्क है क्योंकि bypass surgery के दौरान सब्सक्राइब करने के लिए तो वहां पर क्लॉट अगर निकल के ब्रेन बगर में भी जा सकता है कई बार हाट के अंदर कोई क्लॉट बगर है तो भी निकल के वह ब्रेन में जा सकता है इस तरह के complication अलग अलग तुरा कि हो सकते हैं कभी का बार लगवा सकता है spine का paralysis हो सकता है यह सारे तरह के जो complications है जो जादा तर एक से 5% cases में होते हैं जितनी complex surgery होती है और जितना pump function down होता है जितना उमर जादा होती है उतना complications होने का chance बढ़ जाता है जितने risk factors कम होते हैं जितना patient की condition अच्छी होती है stable होता है patient और जितने कम grafts वाली surgery होती है उतना risk competitively थोड़ा कम हो जाता है दूसरा यह है कि कभी कबार surgery के दौरान क्योंकि lungs में जब ventilate patient को करते हैं तो कई बार lungs में lungs एक तरह से पिचक जाते हैं दब जाते हैं इससे निकलने में भी कई बार patient को थोड़ा time लगता है ventilator से जब patient को जाते हैं तो बाद में इसी physiotherapy में हलके आथ से पीट को थपतपा के या exercises वगर करवा के breathing की blowing वगर की exercises जो करवाते हैं आपको practice वो करके दीरे-दीरे करके lungs को खोलने का प्रयास किया जाता है जादातर यह process में किसी-किसी case में 3-5 दिन लगते हैं जादातर यह lung collapse वगर का जो प्रॉब्लम है surgery के तुरंद बाद होता है पास-दस दिन के बाद अपने आप धीरे-देकर के physiotherapy और exercises से ठीक हो जाता है कई बार lungs में और heart में एक drain लगा दिया जाता है कि secretions वगर अगर निकल ने तो blood भार drain out हो जाए तो यह drain को लगवग 24-48 गंटे तक रखा जाता है जब तक इसमें एक certain amount से जादा अगर secretions आ रहे हैं तो फिर वो drain को continue रखा जाता है निकाला नहीं जाता है पर एक stage आती है जब यह drain में blood आना या secretions आना कम हो जाता है lungs खुलना चाली हो जाता है heart का भी irritability कम हो जाता है तब इस stage को निकाला जा सकता है कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि यह drain में ज़्यादा blood आने लग जाए तो इसका मतलब यह है कि अंदर कोई bleeding artery छूट गई है या कोई bleeding वहाँ पे कोई area damage हो गया जिससे blood leak कर रहा है उसे पता चलना है कि अंदर bleeding चालोगे तो वैसे case में कभी-कभी फिर से repeat surgery करके चाती को फिर से खोल के भी re-explore करना पढ़ सकता है और वैसे cases में कभी-कभी जान का खत्रा भी हो सकता है पर usually जादे-तर case में ऐसा नहीं होता जिसे deep venus thrombosis बोलते है यह clot अगर पाओ की नली में बन जाए तो उसको चोक कर सकता है और कई बार यह clot अगर महां से खिसके हाट से जो lungs में नली जाते है उसमें अगर चला जाए तो उसे पंभी embolism बोलते है जो जान लेवा हो सकता है और कई बार जैसे heart attack में लोग की जान जाती है वैसे lungs का attack होता है एक तरह से lungs की नली चोक हो जाते है तो इसमें भी जान जा सकते है इसमें मृत्यू प्रजशद बहुत जादा होता है यह ना हो इसके लिए बहुत जादा जहूर है कि कोई बनेज इतना जल्दी walking और ambulation पर चालू किया जाए कम से कम दिन patient को bed rest पर रखा जाए और secondly यह ना हो इसके लिए surgery के कुछ दिन बाद तक patient को खून पतला का निकली strong दबाई दिया जाता है जिसे DVT prophylaxis medicines बोलते है यह दबाई को बहुत जादा dose में नहीं दिया जा सकता कोई bleeding हो सकती है पर medium dose में doctor patient की condition और उसकी clotting के chances बगर को देखके दबाईयों को देते हैं कभी-कभी surgery के दौरान जो surgery के grafts हैं वो suddenly close भी हो सकते हैं ऐसा surgery के दौरान कोई technical problem हो तो भी हो सकता है कभी-कभार patient की artery बगर का बहुत छोटी हो या बहुत पतली हो या उसका nature खराब हो तो भी ऐसा हो सकता है acute closure usually अगर किसी को graft का होता है तो पहले 2-4 दिन-5 दिन में होने का chance ज़्यादा होता है जिसमें suddenly graft बंद हो सकते हैं वैसे केस में surgeon को कई बार तुरंत open heart surgery करके वापिस से graft को खोलना पड़ता है या फिर कभी-कभी ऐसा भी होता है कि in hospital ऐसे केस में graft को stent करके भी खोला जाता है उसको cardiologist stent करके भी क्यातला में खोल सकते हैं पर इसको manage करना कई बार tough होता है और कई बार acute graft closure हो तो heart attack वाली situation create हो जाती है ऐसा graft closure के दोरान patient को sudden चाती में दर्द वगर होगा ECG में changes आने लगेंगे और वैसे cases में या तो re-explore करके उसको वापिस से ठीक करना पड़ता है या angioplasty करके उसको open करना पड़ता है पर दोनों ही cases में जादा risk है दोनों ही cases में जान का खत्रा हो सकता है और अगर किसी भी patient को हाला कि ये graft closure होने का chance एक परसेंट से भी कम है पर अगर जिसको भी होता है तो वैसे cases में जान जाने का risk काफी बढ़ जाता है और इस तरह के patient में मृत्ति उदर कई गुना बढ़ जाता है नॉर्मली surgery वाले cases में वाइपास वाले cases में मृत्ति उदर एक से दो परसेंट रहता है पर कभी कबार अगर बड़ी surgery हो complicated surgery हो साथ में valves वगर का भी repair हो उमर दराज patient हो heart का pump function बहुत जादा खराब हो kidney वगर का problem हो, liver का problem हो, lungs का problem हो वैसे case में surgical risk कई बार 5-10% भी बढ़ जाता है कई बार acute phase में अगर surgery को किया जाए जहां heart attack के बाद तुरंती patient को condition खराब होने के वज़े से surgery तुरंत लेना पड़ता है वैसे case में मृत्यूदर भी काफी बढ़ जाता है यूजली नहीं आती है बहुत elderly patients या 80% की उमर के बाद surgery को किया तो जा सकता है लेकिन इसमें लकवा होने की chances heart attack के वज़े से मृत्य होने का chance heart के बंद होने का chance इस तरह की problems होने का chance थोड़ा बढ़ जाता है तो बहुत जादा उमर दरास patient में bypass surgery के results उतने अच्छे नहीं आते बहुत young patient में surgery करना easy तो रहता है लेकिन कई बार इसको avoid किया जाता है क्योंकि young patients में कई बार future में जब graphs बंद हो जाते हैं तो long term problems आने का अंदेशा तोड़ा बढ़ जाता है इसलिए बहुत young और बहुत उमर दरास दोनों ही patient में bypass को avoid किया जाता है जादा तर bypass के बाद patient 2-3 दिन तक ICU में रहता है और 7 दिन के बाद discharge हो जाता है discharge के बाद क्या-क्या issues create होते हैं वो हम अपने next video में bypass के बाद short term follow up के दोरान issues के बारे में बात करेंगे उसमें medicines और graph related और physiotherapy related क्या-क्या issues आते हैं उस बारे में बात करेंगे आज के topic में basically मेरा discussion करने का purpose यह था कि in-hospital patient को क्या-क्या issues आ सकते हैं hospital reaction के दोरान patient को किस तरह की problems बगर आ सकती है और क्या issues होते हैं उस बारे में हमने बात की इसमें हमने diet के लिए बात नहीं किया क्यों ज्यादा तर in-hospital bypass के patient जब तक ventilator बगर पर रहते हैं तो उसका diet hospital वाले ही manage करते हैं उसके बाद patient को थोड़ा सादा और less oily less spicy food आप खिला सकते हैं diet के बारे में और medicines के बारे में अपने next video में specifically बात करेंगे जो कि आप मेरे चैनल पर देख सकते हैं हमारे चैनल का basic purpose यह कि heart और health related clinically relevant और scientifically correct information हम आपके लिए easy available कराना चाहते हैं ताकि बीमारी के बारे में आपको better समझ हो सके और बीमारी को better समझ के better उसको manage कर सके doctors के साथ better discuss कर सके और इस तरक information के लिए आपको सिफ अपने doctors और friends और relatives पर dependent ना होना पड़ें क्योंकि doctors कई बार time constraint के उज़े सारी चीज़े नहीं बता पाते हैं और friends और relatives से मिली भी information कई बार आधी सही आधी गलत भी होती है जिसको follow करने से फाइदा करने होने के बदले लुकसान भी हो सकता है अगर आपको हमारी चैनल concept अच्छा लगता है तो वीडियो को like कीज़े चैनल को subscribe कीज़े अगर आपको लगता है कि content आपके friends और relatives के लिए useful है तो वीडियो के link को उनके साथ share कीज़े अगर आपको ऐसा लगता है कि कोई और topic पर हमको अपने चैनल पर बात करनी चाहिए जो की heart और health से related है तो नीचे description box में उनके बारे में हमें बताइए थाकि subsequent videos में हम उन topic को cover कर सके Thank you